चलिए फास्टी तरीके से हमारी क्लास होती है पहला कोशन आपके सामने दिया गया है वीदियो को लाइक से जूर कर दिजिएगा यहाँ पर देखिए आप से कोशन दिया है रूमी दर्वाजा कहां इस्तित हैं पहले का जवाब देना है रूमी दरवाजा कहाँ पर दिख्थी थै इसका right answer पहले का answer आपको दिख रहा है सभी का answer आपको नहीं दिखेगा राइट answer हो जाएगा यहाँ पर आपको कौन सा भी तो answer हो जगा ए नमबर आपके लखनौ में है क्या जो आपका रूमी दरवाजा है ठेके, ये कोईसन बहुत बार पूछा गया है आगे बढ़ते हैं कोईसन आप से गलाब पूछा गया है निम्ण में से किस रिसी का जर्म वा करम इस्थल बलिया माना जाता है चलि है ऽाथिवोज जवाब दीजेगा ऐसे कौन से रिसी थे जिनका जर्म वह कर्मिस्थल बल्या माना जाता है यहां परनसर को लॉग करना है चलिए यहां पर two number का जवाब आ रहे है option C number ब्रंगुरसी कौन है तो यहां परनसर C जिसका रहा है बिल्कु राइड हो जाएगा यह आपके ब्रंगुरसी है option आपका C बनेगा ठीके आगे बढ़ते हैं कोईशन आप सिगला पूछा गया है कि कालपी नगर किस नदी के तड़ पर इस्तित है चलिए बताए कालपी नगर किस नदी के तड़ पर इस्तित है यहां पर पूछा इस्तित है आगे बढ़ते हैं कोशिन आप सिला पुछा गया है कि वारान रसी इस्थित वर्तमान विस्व नात मंदीर का निर्माड कराया था ये बताइए वारा नसी में क्या है विस उनात मंदिर है और इसका निर्माण जो करवाया था वो किसने करवाया है यहाँ पर आपको जवाब देना है आपका राइट अंसर यहाँ पर क्या हो जेगा छ़लिए फॉर को आप सनारा है एनमर रानी अहिला ब्याद जो कि विलकुल जब नंबरिंग करते हैं तब हमें पता चलेगा न कि आप लोगों नो याप पर जवाब सई दिया है या नहीं दिया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कोईशन आप से लाप पूछा गया है कि अरजुन दुरौपदी का स्वेंबर इस्थल भेद कुंड कहा परिश्थी थ तो चलिए यहां पर 5 का जवाब आने शुरू हो गया है और देख सकते हैं यहां पर आपका सी नंबर यह कहां पर है आपके फरुखा बाद इसका राइट अंसर हो जाएगा प्रियाग राज इस्थित अलफ्रेड पार का पुनाह नाम करण किया गया है वो किसके नाम पर कि आपका बी हो जएगा आगे बढ़ते हैं कोशना आप से गला पुछा गया है बहु बेगम का मकबरा कहां परिस्थी थे और उनको लोग करना है सेवन नंबर चलिए यहां पर अंसरा रहा है बी नंबर आयोध्या कुछ लोग जवाब दे रहे आगरा वही आगरा नहीं है न चलिए बिल्कु सही है यहां दरिखे लाड कानवालिस की जो कबर है हना यह ऐसा गवर्नर जनल था जिसकी कबर आपके भारत में है एक मातरे सा गवर्नर है यहां पर आपको हो जए कौनसा गाजीपुर गाजीपुर आपसन आपका ए नंबर आपका राइट हो जएगा और यहां पर एक अफिम की फैक्टरी भी थी है ना पताया गया था और सबसे ज्यादा जो अफिम होती है आगे बढ़ते हैं कोशन आप सिगला पूछा गया है माहा जनपद काल में अयोध्या किस जनपद की राध्धानी थी यहां पर आपका अंसर सही क्या हो जएगा चलिए आपसन आना सुरू हो गया है यहां पर आपसन आ रहा है हस्तिनापुर हस्तिनापुर नहीं है इसका हस्तिनापुर नहीं बनेगा कोशल बनेगा क्या हो जएगा यह कोशल यह अर्थात अयोध्या किस जनपद की राध्धानी थी तो कोशल जनपद की तो आपसन बनेगा यह ठीके चले आगे बढ़ते कोश्चन आप से अगला कुछा गया है यहां पर देखे अगला कोश्चन आप से दिया है निम्निकित में से कौन उत्तरवदेश में बहुत परिपत का भाग नहीं है तो आपका कपिल वस्तु कुसी नगर संकिसा और आपका स्रावस्ति इसका राइ कहा जाता है यहां पर अपने माता से यह मिले थे यह बस आपका कह सकते हैं यहां पर थे संकिसा ठीके चलिए आगे बढ़ते कोश्चन आप से गला पुछा है भारत माता का मंदीर जो इस्तित है वापका कहा पर है याद रिखे आपके भारत माता का जो मंदीर है वो आपके वारान सी में, किलियर है, आगे बढ़ते हैं, कोर्षन आप से लगा पूछा गया है, कि कलिंजर का किला है, वह आपके कहां परिस्थी थे, वीडियो को भी लाइक सेर करते रहे हैं, जितने लोग जुड़े हैं, और यहां पर लगातार मेनत कर रहे हैं, हमारे साथ, अपने प कुछ सही आपका रहा है, अंसर जिसका लोगों को जवाब आया है, भी नंबर है, तो आपका राइट अंसर हो जएगा, बांदा हो जएगा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कोर्षन आप सिकला पूछा गया है, कि कमपिल जो की फरुखाबाद में, गंगा के किनारे मुगल घ हाट का जो निर्मान कराया था, वो किसने करवाया था, यहाँ पर जवाब दीजेगा, यहाँ पर आपका राइट अंसर क्या बनेगा, चलिए, आपका औरंग जेव, चलिए, औरंग जेव, कुछ लोगों ने जवाब दिया है, औरंग जेव, तो देखिए, इसका राइट ब्रम्हावर्थ ब्रम्हावर्थ मतलब यहाँ पर इसलिए हमने बोल दिया क्योंकि बिठूर का पहले नाम क्या था ब्रम्हावर्थ के नाम से जाना जाता था जो आपका बिठूर था हाना तो बिठूर को ब्रम्हावर्थ के नाम से भी जाना जाता था ऑप्सन मनेगा आपक कुछ सही अंसर रपता सी हो जगा सरधना में करवाया था वेकम बढ़ते हैं कोछन आप सिखला पुछा है आगरा सहर की इस्थापना की थी आगरा सहर की जो इस्थापना किया था वो किस ने किया यहां पर जवाब दीजेगा चलिए बैलोल लोधी ने किया था क्या सिकंदर लोदी नहीं बहुत लोग दो बस तुका मारने में वाही रह नहीं नहीं होगा है intention मेंसे सुमैलित नई है अब आप लोग बता यह गंगा बषाए अ-ध-ак के सकते वारा नसी गंगा नहदी किनारे लखनो गोंती किनारे गोरक पूर कोशी नहदी किनारे सर्युमतराई उद्ध्या सर्यु नहदी किनारे कौंसा हो जाएगा चलिए 17 का यह बात है आप लगागे तो थोड़ा सर में के गलत है यहाँ अंसर आपका सी नंबर गलत था ठीक है आगे बढ़ते हैं कोईशन आप से गला पूछा गया है यहाँ पर दिया है हर्सवर्धन दो महान धार्मिक सम्मेलन किया था हर्सवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलन किया था कन्योज प्रयागराज में प्रयागराज थाने सोर वल्ली और प्याग राज में क्या होज़ेगा तो इसका राइट अंसर बिल्कुल सभी कहाया है कन्नोज और प्याग राज में किया था जो आपके बहुत धर्म का जो पांचुआ आपके सिक्ते सम्मेलन हुआ था वो आपके किस ने करवाया था तो आपके हसवर्थर नहीं करवाया था ठीक है आगे बढ़ते है कुछ नाप से इला पूछा है ने में से कौन विस दरोवर इस्थल में नहीं सामिल है विस दरोवर में सामिल नहीं है इनमें से कौन चले इनमें से 20 दरोवर में कौन सामिल नहीं है चले जवाब दिजे और ल अगबर कमकबर कहाँ पर है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है ओफ लाइन देख रहा है तो आफ लाइन कमेंट करिएगा ठीके आगे बढ़ते हैं कोचन दिया गया है जौन पूर नगर की स्थापना किसकी इस्मृति में की गई थी यह पूछा गया है कभी कभी यह प आगे बढ़ते हैं कोचन दिया गया है किसे जैनियों से संबंदी थे प्रभासगिरी आगे बढ़ते हैं कोचन आप से इगला दिया गया है हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुला कुल उत्सव का आयोजन किया जाता है तो आप लोग जवाब दीजेगा हिंदू मुस्लिम के एकता का प्रतीक जो सुला कुल उत्सव है ये आपका कह सकते हैं कि आयोजन होता है कहां पर होता है चले यहां पर दिखो दिया गया है अलेगड इटावा और आपके बारबंकी तो दिखिए इसका राइट अंसर क्या बन जाएगा यहां पर अंसर हो जगा ए नमबर आपके आगरा में होता है कहां पर आगरा में अच्छा अगर माल लो हम इस आगरा वाले ओप्शन को गैप कर दें थोड़ी देर को अगर हम यहा प्रतिक आपसे पूचेगा हिंदू-मस्लिम एकता का प्रतिक इनमें से कौन सा मेला लगता यह कोशन पूचेगा तब आपको बताना है नौचंदी महसो जो कि उत्तरव देश का दूरसा सबसे बड़ा यहां पर महसो होता है पहला होता है प्रयाग राज का यह आपकी प्रतिक विए थे बहुत लोगों से गल्तियां होई थी क्योंकि उन्होंने यही पढ़ा था क्या सुला कुल पढ़ा था बल्किंसला कुल आपर यही याद रिखेगा है तो आपको हमेसा याद रहेगा आगे बढ़तें कॉशन दिया है संथ मलूक दास थे यह आपके थे कह संबंधी थैं संत मलूक दास देकर काफी लोग दे रहे हैं आपके कौसांबी जो कर्था कड़ा तो याद रखेगा अंसर अपका हो ज़ेगा सी अगे बढ़ते हैं कोश्चना आप से दिया है ए उदयन वासदता की कथा संबंधी थे इसको भी नोट करिएगा ये भी आपके कौसामबी से है कां से है आपके कौसामबी से है तो इसका विराइट अंसर क्या जाएगा यहाँ पर भी नमबर अरायट हो जाएगा आगे बढ़ते हैं कोशन आप से दिया है नाय मिसारण तीर्थ किस जनपद में है यहाँ पर आप्षिन को लेते हैं कि इसे भारत का सीराज कहईते हैं कौन साप कह जा पर है चले किसे भारत का सीराज पूचला तो कर्या है और जाना जाता था नगर महोदय सिरी के नाम से ये भी कोश्चन आपके आरोई जाम में पूछा गया था नगर महोदय सिरी हना मिलान करने के लिए आया था हमने बताया था कि अगर कोश्चन में मिलान करने के लिए पूश रिया तो समझो चार कोश्चन आपके एक साथ बन गए तो यहाँ प पर दीजिए इसका रहाएं पर बेर आपका रहिएंसर क्या होगे किए देखो इसके Πे़ले आप कोर्षय अया था जो आया था जो आया था जो आपके यहां पर कुतुम मिना है उसकी पाँचवी मंजिल का निर्वाड कराने का यहां पर स्रे जाता है फिरो सातुलग को ही जाता है हना इसने बहुत कुछ प्रसास्निक ब्योस्था में सुधार भी किया था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कोशन दिया है कि महा निर्वाड मंद यहां पर कुछी नगर ऑप्शन भी हो जाएगा आगे बढ़ते कोशन दिया गया है निर्वन में से कौन जैन और बहुत दोनों का प्रिसिद्ध जो तीर्थ है यह कहां परिष्थी थे चलिए 31 का जवाब दीजेगा सही जवाब क्या हो जाएगा देखे आपका कौसांबी बहुत अंसर आ रहा है कौसांबी से देखे काफी जगा हो जा रहा है कि कौसांबी से आपको कॉस्चन परना पर पढ़ेगा तो अप्सन भी हो जाएगा आगे बढ़ते कोशन दिया गया है क्यारे उत्तर बिदेश का प्राचीन्तम जीवंत नगर जवाब का है कौन है वह प्राची निस्थाल जहां साथ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महा भारत का वाचन किया गया था। परिस्थीत हैं। आपके जहासी में ऑप्सन टी इसका अराइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं कोशन दिया है धम्मेक इस्थीत है। धम्मेक इस्थीत है यह कहां पर इस्थीत है इसका भी अंसर लॉक करिएगा। जो लोग यहाँ पर बाद में जुड़े हैं और वीडियो को लाइक ने कहें हैं तो वीडियो को भी लाइक जिर करते रहेगे साथ साथ में। वीडियो को लाइक तुरंद कर दिया करें। लखनव आगरा और आपका 100C option मनेगा एक नमबर लखनव आगरा और आपका 100C option मनेगा यहाँ पर कौनसा एक नमबर इसका right हो जाएगा। ठीक हैं आगे बढ़ते हैं कोशन आप से गला पूछा गया है कि प्रदेश में परेटन को उद्धो का दर्जा प्रदान किया गया था। यहाँ पर लोग करना है चले option यहाँ पर देखे काफी लोग जवाब दे रहे हैं आपका अंसर 98, 98 वही वनेगा यादरी कि इसका right अंसर वनेगा 1998 में परेटन को धोक का दर्जा दिया गया तभी तो आप देख रहे हैं कि लगातार जो आपके परेटन इस तले आपके बना अगे बरते हैं question दिया गया है कि ब्रंदावन में गोविंद देव मंदिर का निर्माड करवाया था यहाँ पर यादरी के महराजा मान सिंग कौन यह महराजा मान सिंग है इन्होंने ब्रंदावन में गोविंद दियो मंदिर का निर्मार करवाया था ठीक है आगे बढ़ते हैं कोश्चन आप से गला पुछा गया है यहाँ पर कोश्चन आपके सामने आ चुका है अच्छा कोश्चन है इन्ने मिनखित में से कौन सा मंदिर द्राविड सैली में निर्मित है इनमें से कौन समंदिर है यहाँ पर अंसर दीजेगा तो देखे आपका अंसर क्या होजएगा आपका रंग नाथ जी का मंदिर है यह आपकी द्राविड सैली में है देखो भारत में तीन प्रकार की सैलिया होती है तो आपको भई पता है कि आपकी द्राविट सेली भी होती है बेसर सेली भी होती है ना तो यादरी की इस कंसर हो जएगा A No. Right बनेगा आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है मुस्लिम संत साह मीना की जो मजार है ये कहा पर इस्तित है साह मीना ये संत है मुस्लिम संत है ये ल इन में से कौन था जो आपका प्रसित था चलिए आपके पास option है यहाँ पर option हो जएगा कौन सा यहाँ पर जो गोरगपूर अर्था जो रामगड है रामगड जो कि आपके गोरगपूर में है तो अंसर क्या हो जएगा यहाँ पर सी नंबर रामगड गोरगपूर ये अपन तीर्थ का आ जाता है नया कोशन मिला है आप सभी को हाणा तो चलिए यहां पर तालिस के गरम बात करते हैं तो आपका अलग भगन सरा आ चुका है हस्तिना पुर को कहते हैं याद रहे के हस्तिना पूर आपसन क्या हो जाएगा सी नंबर इसका राइट बनेगा हस्तिना पूर प्रतीक है, आगे बढ़ते हैं कोईसन आप से प्जा है, यहाँ पाग बताया है, कुछ양 को यहाँ पर थीरी पढ़ना पढ़ेगा, बस आपको सुनना है, बहुत स्पीड में पढ़ाएंगे बस आपको सुनना है क्योंकि सब कुछ आपको आता है बस रिविजियन की जरूरत है तो देखें यहां पर वारन रसी से जुड़े हुए कुछ पॉइंट आपको मिलेंगे वारन रसी को कासी के नाम से भी जाना जाता है यह सब लोग जानते है ठीके वारन रसी को कासी के नाम से भी जानते है अगला point दिया गया है कि कासी का प्रतम उलेख किसमें मिलता है तो कासी का प्रतम उलेख मिलता है अधरवेद मिलता है किसमें आपके अधरवेद मिलता है अगला point आप से दिया गया है कि रामायर कथा महाभारत में भी कासी का उलेख मिलता है अगला point आप से दिया गया है कि मह प्ष्क चुंग है मतलब यहाँ पर चभण के लुए अपके किस ने रिमित कर वाया था तो आपके एहिला भाई भोलकर द्वारा निर्मित करवाया गया जो विश्वनात मंदिर है अगला है तुलसी मानस मंदिर कहाँ पर है वारनसी में है अन्न पोडा मंदिर वारनसी में है संकट मोचन मंदिर वारनसी में है आदी विशेश्वर मंदिर वारनसी में है साची विन पर कुल 84 घाट हैं इनमें से प्रमुक है कौन असी घाट तुलसी घाट अहिल्या भाई घाट चंद घाट दसाव मेस घाट और मडिक कडिका घाट तो यह कुछ घाट है जिनको आपको रट लेना है था थोड़ा बहुत पड़ेंगे तो आपको याद रहेगा ठीक है यहां प पूर से भी कोशिन बनते हैं तो यादर के 1358 में 1358 में मुहम्मद बिन तुगलक जुकी जिनका नाम था मूर नाम था जौना खांके सम्मान में सुल्तान फिरोसा तुगलक ने जौन पुन नगर की स्थापना करवाया था अगला पूइंट है कि मलिक हुसाइन सरकी के नितर जौन पूर सिच्छा कामा इस्थापत और संस्तिक गद्विदियों का केंद रहा था अर्था जौन पूर सिच्छा इस्थापत और संस्तिक गद्विदियों का केंद रहा था इसलिए तो यह भी पॉइंट आप लोगों को नोट का लेना है ठीक है आगे बढ़ते हैं प्र जामा मस्जिद कई जगा हैं लेकिन option के अंसार आपको सही करना होता है आगे बढ़ते हैं प्रस्णाप सिगला पूछा है कलिंजर दिखे कलिंजर के गरम बात करते हैं तो ये कोशन जोरू बनता है कि कलिंजर जोकी एक दुर्गी करती स्थाल है जोकी बांदर जिले में कलिं क्या है लखनपूरी या लच्मणपूरी के नाम से लखनओ को जारा जाता था याद रखेगा अगला है लखनओ के स्थापना भगवान सिरी राम के छोटे भाई लच्मण ने किय थी ठीक है किस ने किया तो आपके साधत खान ने किया तो आपके साधत खान ने किया था अगला दिया गया है लखनव के नवाब आसुप दौला के समय फैजावास से राधानी लखनव इस्थांतरित की गई थी एवी पॉइंट को नोट कलीजेगा कि लखनव के नवाब जो आपके आसुप दौला है इन्ही के समय फैजावास से राधानी लखनव इस्थांतरित की गए थी ठीक है अगला है ये बेगम हजड़त महले 1857 के विद्रो का नेतरत किया था कहांसे तो आपके लखनव सी किया था कहांसे लखनव सी किया था और अगला याप पर देख सकते हैं जो की कोशन बहुत बंदते हैं कि आपके लखनों के प्रमुखदासनी किस्था लोरा आपके इसमारक जैसे पहला पॉइंट कि आसुब दौला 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 निर्मित यहाँ पर बिबियापुर कोठी, रूमी दरवाजा, इमाम भड़ा, आस्थी मस्जिद, दौलत खाना और चौक बजार एक किसके दौला तो आपके असुब दौला की दौला दौरा निर्मित यहाँ थे, हाना आगे बटते हैं प्रसनाब से दिया है, कि गाजिव दौन हैदर दौरा निर्मित, मोती महल, मुवारक मंजिल, और कुर्धीच जादी और साधत अली, इनमें जाधा आपसे नहें पूछा जाता है, ज भाह मीना की मजार कहा पर है तो आके लखनों में हैं ठीके आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आपके अगले पूंट चले आगला पूंट आपसे दिया गया है यहाँ पर कुशीन अगर्व नंगर में अगए हैं तो धिसित नाम क्या था बसेया था तो बसेया था महा जनपत काय governmentida प्रसनाब सेगला है चार सो तीरासी इस भी पूर भगवान बुद्धि का महा पर निर्वान जो हुआ था वो भी कहा हुआ था तो आके कुसी नगर में हुआ था असोकन यहां पर इस्तूपों और विहारों का निर्मार भी करवाया है ठीक है आगे बढ़ते हैं प्रसनाब से सेयान मुद्रा में अतात लेटी हुई जो मुद्रा में 6.10 मीटर लंबी विसाल प्रतिमा भी आपके कहां पर है तो आके यहीं पर है अगला आप सेयां पर दिया गया है यहां के दरसनी इस्थाल पूछा है तो आके रामा भारी स्तूप कहां पर है तो आके कुसी नगर में लंकाई चीनी जापानी वर्मी कोरीयाई मंधिर घू सबका मिक्स आपक चैसक्ते बाने हुआ मंधिर है यहाँ पर मतलब है जो हम पर अगला पूइंट ओ चले यहाँ पावा नगर जो कि देख सकते हैं पावा नगर उसी नगर जिले में स्थी थें चार सो रच्ट इजवीपूर पाव नगर में ही जैन तिर्थकर महाविप साद्वीदी ने अपना देह त्या किया था पाओ नगर में प्रतेक कार्थिक पूर्मा को निर्वान महसों मनाय जाता है जो कि आपके पाओ नगर mi çaली को नाम कन्याकूप जित्था पतنजली के माहभाश के ताल्यमी के दांजिय गोराफी पुराणों महा भारत चीनी यात्री फायान और हुएन सांग ने अपने विवरण में कन्नोज नगर का उल्ले किया है देखे कहा कहा पर उल्ले हुआ है आपकी कन्नोज का तो देख सकते हैं महा भास में जो कि पतंजली का है टारिमी के दाजियोगरॉफी में भुआ है, माहा भारत में भुआ है, चिनी आत्री फाया ने भी और वेन सांग ने भी इसका विवरन अपने पुस्तकों में इन्हों ने किया है अगला यहाँ पर दिया गया है कि समराट हर्स के समय कन्योज को नगर महुदै श्री के नाम से भी जाना जाता था, कन्योज इतन नगरी के लिए भी क्या था, आपका प्रसिद था, ठीके, आगे बटते हैं प्रसनफ सिगला पूचा गया है, यहाँ के प्रमुख दासनी के ठीके, आगे बटते हैं, कोशन आप से अगला पूचा गया है, चले आगे बटते हैं, प्रसन आप से अगला पूचा गया है, यहाँ पर देखो दिया गया है, सिकंदरा, सिकंदरा के गर्म बात करते हैं, तो अभी एक कोशन पूचा गया था, कि आगला के समीब सिकंदरा म यहीं हुआ था फतेपुर सीकरी ही सूफी संद सेख सलीम चिस्ती का निवासिस्थल था ठीक है ना और 1578-188 के वीच फतेपुर सीकरी मुगल समराज की क्या थी राधानी थी यहां के प्रमुख आपके जो आपकी समारक है तो आपका बुलंदर वाजा, जोधा भाई महल बीरबल का महल, मर्यम का महल पंच महल, सेख सलीम का जो चिस्ती का मगबरा है यह सभी काहां पर है तो आपके फतेपुर सीकरी में है काहां पर भी फतेपुर सीकरी में देखने को मिलते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं प्रसनाप सिला पूछा गया है कि प्रयाग राज की कर्म बात करते हैं तो प्रयाग राज को भी सभी हिंदू तीर्थों के राजा होने का गौरो प्राफ्त है किसे तो आपके प्रयाग राज राज है तो कोशन ऐसे बन सकता है सभी हिंदू अक्टूबर 2018 में 444 वर्ष के बाद इलावाद का नाम प्रयाग राच कर दिया गया है ठीक है असोक इस्तमजीस पर गुप्त वंस के सासक समुद्र गुप्त का जो की हरिसेंट द्वारा रचित है एक लेक उतकीन किया गया था अक्बर ने कौसंबी में मंगा कर उसे प्रयाग के अपने किले में सापित करवा लिया ठीक है अगला यापर दे सकते हैं कि समराठ अस्वर्धन प्रतेक 5 वर्ष प्रयाग में महा मोच परिसत कायोजन करता था ठीक है अगला आपस दिया गया है प्रयाग में प्रतेक 12 वर्ष महा कुम तता छटे वर्स अर्दकुम और इसके अलावा हर वर्स माघ मेले कायोजन होता है अगर कोशन पूछे कि माघ मेले कायोजन कहा होता है तो आपके प्रयाग राज में होता है आगे बढ़ते हैं प्रसनाप सिगला पूछा गया है देखो जितना भी पॉइंट था वह हमने इसमें से बता दिया अर्ताति इस टॉपिक से यह जो टॉपिक था उसके कोशन हमने पहले सौर कराया है इसके अब्जक्टी कोशन सौर कराया इसकी थेओरी भी बता दिया है